हेई वेल्काम बैक टूर चैनेल दोस्तो अचकी इस प्रिमां बात काने वाल है हाउ डू सेटप एप लोग कोई भी एप्लिकेशन और गेम को पास्वार्ट डालके लोग कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले इस डिबाइस में सीक्यूर फोल्डर सेटप करना होगा उसके बाद हम एप्लिकेशन लॉग कर पाएंगे इस फोल्डर को सेटप करने के लिए सेटिंग्स में जाएए सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहां साजवार पर फाइन करना है सीक्यूर फोल्ड दोस्तों यहां पर आपको एक दोव ऊपर में सीक्यूर फोल्डर देखने को मिल जाएगा यहां कंटेंट बटम पे टैप करके सेटप सुडू करेंगे दोस्तों सीक्यूर फोल्डर एकसेस करने के लिए सेमसंग एकाउंट एड़ करना पड़ेगा अगर आपके पास पहले से कोई सेमसंग एकाउंट है तो उसे साइनिंग कर लिजिए अगर नहीं है तो मोईल नंबर और इमेलारी डाल के एक नया एकाउंट क्रिएट कर सकते है तो मेरे पास एक सेमसंग एकाउंट था मैं उसको एड़ कर लेता हूँ इसके बाद Samsung icon का all terms and conditions एग्डिशन एग्री काना होगा वान टू फास्टर वे टू साइनिंग इसे कैंसर कीजिए पार्मिसन पर सीक्यूर फोल्डर नेक्स्ट कॉंटिनू करें दोस्तों सीक्यूर फोल्डर क्रियेट हो रहा है फोल्डर रेडियो ने में थोरा समय लगेगा तब तक इंतेजर कीजिए इस फोल्डर को पोडेट करने के लिए पीन, पासवार्ट और पैटन लॉक सेट कर सकते हैं मैं इन में से पीन लॉक को चून लिया पीन डाले के बाद यहां टीक लगा के कॉंटिनू करें नेक्स्ट सेम पीन डालके कॉंफरिं कर दीजिए टार्न ऑन रिसेट उइट समसंग अकट अगा सेकूर फोलर का पासवडट का भी भूल जाते हैं तो समसँंग अकांट के जरीए पासवार्ट रिसेट कर सकते हैं तो इससे टान ऑन कार दीजिए इसके अलबाद Secure Folder एक्सेस करने के लिए Finger Pin Lock को भी एड़ कर सकते हैं Next Secure Folder के अंदर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा इसमें Photo, Video, Important Document hide कर सकते हैं इसके साथ App Hide और Application पर Lock भी लगा सकते हैं इन से भी फिजर्स को उपएक करने से पहले मैं आपको कुछ Important Settings के उड़ें बात आता हूं यहां 3.0 लाइन पर टैप करके Settings में जाएं यहां Lock Time में जाके Pin, Password या Pattern सेट कर सकते हैं Auto Lock Secure Folder By default, when Screen Turn Off set रहाएगा इसे Change करके Ace Time I Live and App Set कीजिए इससे क्या होगा, जैसी आप Secure Folder से बाहर जाएंगे यह तुरंत Lock हो जाएगा Notification and Data इसके अंदर साइड Notification Hide रहते हैं अगर आपको Notification चाहिए तो उसका Permission allow कर सकते हैं Add Secure Folder to App Screen Phone की Home Screen पर जहां साड़े Apps रहते हैं आपके Secure Folder का Icon दिखाई देगा उसको Hide रख सकते हैं दोस्तों इसके अलबा Customize टेप में जाके इसका Name, Color और Icon Style चेंज कर सकते हैं App Lock Secure Folder के अंदर Game यह एप्लिकेशन को बहुत असनी से Lock कर सकते हैं कोई भी एप्लिकेशन लोग करने के लिए प्लास आइकन पर टैप करना है फिर आपके समने कहीं सरे Option आएगा Direct Play Store से App डाउनलोड करके लोग कर सकते हैं Galaxy Store से Game डाउनलोड करके लोग कर सकते हैं या फिर जो एप्लिकेशन हमारे फोन में अलड़ी इंस्टल किया हुआ है उसका Clone बना के लोग कर सकते हैं दोस्तो हमारे फोन में पहले से ही Amazon, Flipkart, Instagram, Snapchat और WhatsApp इंस्टल करके रहागा था आप इनसे भी एप्लिकेशन को लोग करेंगे यहाँ टिक लगाने के बाद एड़ करना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं उसे भी एप्लिकेशन सीकूर फोलर के अंदर इंस्टल हो चुका है दोस्तो उसके बाद सैमसंग के एप स्किन से उसका जो मेन एप्लिकेशन था उसे अनिस्टल कर दीजिए और उसका जो क्लोन वर्सन हमने इंस्टल किये थे उस सीकूर फोल्डर से एक्सेस कर सकते हैं आप चाहे तो दोनों जगाव में दो अलग-अलग होर्षब एक्कॉन भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों अब जो एप्लिकेशन सीकूर फोलर के अंदर इस्टल किया हुआ है उसके एक सॉटकर्ट क्रेट करके एप लॉक फिचर्स उपएड कर सकते हैं सीकूर फोलर ओपेन करने के बाद प्लास अगन पर टैप करके दूसरे कोई भी एप या गेम एड़ कर सकते हो उसके बाद जिस एप को होम स्कीन पर एड़ करना है उस पर टैप एन होल करें फिर आपके समने एक टु होम का पॉप अप आएगा अब इसको होम स्कीन पर एड़ कर लिजिए इससे क्या होगा समसंग की जो मेन एप स्क्रीन है वहाँ पर एप्लिकेशन एड़ हो जाएगा हमने वार्टस एप और एमाजन का सौटकार्ट क्रियेट कर लिया था आद में जब एप ओपन करेंगे आपको पासौट डालना पड़ेगा तो दोस्तो इस तरीके से से तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल सबसेप करना ना भूले